हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ पार्लिमेंट ने कल उसूलों पर फैसला किया और आमिरों के काले खानून का रास्ता रोका मुझे तरीक नहीं पिपल्स पार्टी से गिला है नवास चरीफ की एतसाब अदालत में पेशी के बाद मीडिया सिग अफटे गू कहा पार्लिमेंट अब आमिरों को तहाफ़ देने को तैयार नहीं सिजेलियन माफिया और गौर्ट पादर जैसे अलफाज लिखना अदलिया को जेब नहीं देता हमारे सिलाफ पैसले बहुत जल्दी आ जाते हैं उनके पैसले नजाने कब आएंगे नवाज शरीफ की सहाफियों से गहर रस्मी गुप्तगू कहा रूल्स अफ गेम एक जैसे होने चाहिए तहरीक इनसाफ ने काम नहीं करने दिया इमरान खान का एजन्डा जूट और फरेब है इतिसाब अदालत में नवाज चरीफ का हलका फुलका मूल सहाफिका पर्स जेब से गिरा तो बोले जेब में डालने कोई और उठा लेगा तो इल्जाम मुझ पर आएगा इतिसाब अदालत में नवाज चरीफ करमी गवा मुहमद रशीद का बयान कलम बंद गवा को कन्ट्यूज किया जा रहा है नवाज प्रॉसेक्यूटर का इल्जाम ये बेजा मुदाखलत है ये क्यों लुकमा देते हैं फाजा हारिस का रद्दे अमल हम लुकमा देने ही खड़े है प्रॉसेक्यूटर अवजल खुरेशी का जवाब आपने लड़ना है तो फिर मैं चला जाता हूँ ये सादा सा गवा है जज मौमद बशीर के रिमार्स दूसरे गवा का बयान भी कलम बंद नवाज शरीफ और मर्यम नवाज नवाज ने एतिसाब अदालत में हाजनी से इस्तस्ना की तारीखों में तब्दीनी की तर्खास जमा करागी पेशी से इस्तस्ना की मुद्द पांच दिसंबर से पांच जन्वरी की जाए मर्यम नवाज की इस्तदा नवाज शरीफ जूटे इल्जामात में भी पेश हो रहे हैं वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि डाकू और पार्लिमेंट पर हमला करने वाले भी अदालतों में पेश हो मर्यम औरंजेब की तनकी जूटे इल्जामात में भी पेश हो रहे हैं सिरफ इसलिए कि वो असल डाकू, उचोर और जूटे लोग भी आइन और कानून की बास्तारी करें जिन्होंने दिन दिहाडे सब के सामने पारलमन्ट पे हमला किया आसिप कर्मानी कहते हैं नवाज शरीफ प्लस हो गए, माइनस की बास करने वाले खुद माइनस हो गए लोग जो माइनस नवाज शरीफ फारमूले की खाहिश रखते थे, वो लोग अलहम्दलिल्ला कल खुद माइनस हो गए शरीफ फैमली की पेशी पर आज भी सक्त रिफाज़ती इंतिजामात वर्वर्वर्वर्ट कारकुनों की नारे बासी अधिसाब सब्का बराबरी की सता पर होना चाहिए मेरवाज शरीफ का पार्टी सदर बनना अवाम की जीत है आसमा जांगिय का मौकफ कहती है वजीर कानून को ओदे से हटाने का कोई जवाज नहीं अब हुकुमत कौन करते हैं पर असला सब को मिलकर करना है मनी लॉंडरिंग का बोल्जिम मोत का वजीर खजाना है वो कैसे वज़रा और जर्नेलों के साथ मीटिंस में शरीक हो सकता है शेख रशीद की तंकीद ये भी कहा कि दुश्टारोज हकुमत के बावन अरकाने समी से गाहिर थे सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी इसलाहाँ एक्ट के खिलाफ दर्खवास्तों पर रिजिस्टरार आफिस के अतराजाब खत्म चीफ जसिस का इंतखाबी इसलाहाँ एक्ट के खिलाफ अपीले समात के लिए मकरर करने का हुकुम देरा इसमाईल खान में जैशक गर्दों से जड़पने पाक फौज के मेजर साख शहीद नमाज जनाज़ा में आर्मी चीफ और धीगर की शिर्कत मादर वतन की इफाज़त का मुकद्स वरिजास और इंजाम देते रहेंगे डी जी आईस पियार का ट्वेट कराची के लाके करंगी में इल्यास गोट में एच शक्त की बीवी और मेटी को कतल करके खुदकुशी गुल्चन मेमार में अवाम ने लुटेरे की दुरदद बना दी मार पीट कर पुलीस के हवाले कर दिया टेरी के लबैक का सतर में रोज भी एतिजाज फैजबाद में धरना चारी रास्ता अवाम के लिए आज भी बन कराची में नुवाइश चौरंगी पर भी धरना खटारा बसों में सपर पर मजबूर कराची वालों के लिए अच्छी खबर गवर्नेंस इन केते हैं ग्रीन लाइन मनसूबा एप्रिलिया मई में शुरू होगा मनसूबा पर सियासत नहीं कर रहे यमन में जंग, भूक और बीमारियों के बाइस रवा साल पचास हजार बच्चों की अमवाद होई अक्वाम मुत्यादा की रिपोर्ट के मताबिक महासरे के बाइस रोजाना 130 बच्चे मर रहे हैं पर दो बाइस रषब के रिपोर्ट के बाइस रेखे रहे हैं